दोस्तों इंडिया और इंग्लेंड सेमिफाइनल मैच में कुछ ऐसा देखने को मिला जिसको देखकर सबने का वहाँ जोज बटलर कोई भी रिस्क नहीं लेना इससे कहते हैं दिरसल आइपल में अश्विन और बटलर के बीच ऐसा हुआ था जो कई दिनों तक चर्चा में रहा अश्विन ने बटलर को नोन स्ट्राइकर एंड पर मानकर रन आउट कर दिया था क्योंकि जोज बटलर गैंद फेकने से फेले रन लेने के लिए बाहर निकल रहे थे लेकिन इंडिया और इंग्लेंड के सेमी फाइनल मेच में जोज बटलर ने अश्विन के सामने कोई रिस्क नहीं लिया बलकि क्रीस छोड़ना तो दूर की बार बटलर क्रीस के काफी अंदर खड़े दिखाई दिये और अश्विन को कोई भी मौका नहीं दिया कि वो फिर उसी तरह उट हो इससे पहले इंग्लेंड की महले टीम की खिलाडी भी इसी तरह आउट हुई थी जिस पर काफी विवाद हुआ था लेकिन कहते हैं न दूर का जला भी छाच फूक फूक कर पीता है तो जोस बटलर भी पूरे अवेर थे बलकि अवेर ही नहीं जिस अंदाज में इंग्लेंड ने इंडिया के खिलाफ जीत दर्श की उससे लग रहा था कि इंग्लेंड पूरी तैयारी के साथ मैदान में आया था इसी वज़े से टीम इंडिया की गेंदबाद इंग्लेंड के सामने बेवस दिखाई दिये जोस बटलर की इस अवेरनेस पर आप क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताएं